तो भैया जी, ये वीडियो जो है light decoration वाले लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है। लेकिन अगर आप एक नॉर्मल पर्सन हैं, नॉर्मल यूज़र हैं और आप भी चाहते हैं कि pixel light से आपका घर डेकोरेट हो और आपका जो नाम है वो pixel light के ऊपर जैसे मेरा नाम आ रहा है वैसे ही लिखा हुआ भी आए, तो भैया ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है। इस वीडियो के अंदर मैंने यूज़ किया है WiFi controller. अब ये WiFi controller होता क्या है, कैसे उसको यूज़ करते हैं, वो सब मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया है। तो सबसे पहले हम इस वीडियो के अंदर एक तोरण बनाएंगे, तोरण के ऊपर हम WiFi controller को यूज कैसे करते हैं वो सब आपको सिखाएंगे। तो ध्यान से इस वीडियो को प्लीज जरूर से देख लेना। तो हेलो गाइज, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हो Creative GS. तो भैया जी पंद्रह गुने पच्चीस का तोरण बनाने के लिए आपको क्या क्या सामान चाहिए वो फटाफट से मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले आपको चाहिए बढ़िया क्वालिटी की pixel led. तो एक बार जरा इस पिक्सल पे नजर तो डाल लो भाई साहब, कितनी ज्यादा कमाल की ये pixel led है। ये देख रहे हो, एक एक एलईडी को भाई भींच के देख लो, बिल्कुल तो भींचेगी है नहीं, इतनी ज्यादा कमाल की ये pixel led है। तो ये देख लो क्या मस्त pixel led है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको चाहिए आठ गुच्छी pixel led, क्योंकि आप पंद्रह गुने पच्चीस का हम तोरण बना रहे हैं ना, तो उसमें आठ गुच्छी ही यूज होंगी, उससे बल्कि थोड़ी बहुत कम ही यूज होगी, ठीक है। सेकेंडली में चाहिए डाटा का वायर, ये पॉइंट सेवन फाइव एम एम का डाटा का वायर है। तो एक बार मैं जरा इसकी क्वालिटी आपको चेक करवा देता हूँ। तो ये लो भैया जी, कुछ लोगों को ये चेक करना था कि ये कॉपर में है या फिर नहीं, तो अभी आप देख लो, आप मेरे को बताओ ये आपको दिखाई क्या दे रहा है। ये फुल्ली आपको कॉपर में मिलेगा। ये देखो, मैं पास से आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखो, एक एक तार इसका कॉपर में आपको मिलेगा, ठीक है। चलो ये हो गया आपका डाटा का वायर, बढ़िया वाला एकदम। उसी के साथ यहाँ पर आपको वन थाउजेंड पीसेस का टाई लॉक का पैकेट चाहिए, ठीक है। इसे टाई बेल्ट भी बोलते हैं, टाई लॉक भी बोलते हैं। चलो इसको भी रखते हैं साइड में। और यहाँ पे सबसे मेन चीज हमें चाहिए एक WiFi controller, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम WiFi controller का ही यूज करेंगे। पंद्रह गुने पच्चीस की तोरण वाईफाई में हम बनाने वाले हैं। इसका फायदा ये है कि आप रियल टाइम में कोई भी नाम इसके ऊपर, कोई भी मोबाइल झालर के ऊपर आराम से लिख सकते हो, ठीक है। ये WiFi controller हो गया। उसी के साथ मैं यहाँ पर यूज करूंगा ये दो पावर सप्लाई। ये दोनों पावर सप्लाई दस दस एम्पियर की हैं और ये जो एक पावर सप्लाई है तीन सौ एलईडी जलाती है, ठीक है। तो तीन सौ से ज़्यादा एलईडी हो जाएंगी क्योंकि पंद्रह गुने पच्चीस का बना रहे हैं ना, तो इसलिए मैं दो पावर सप्लाई यूज करूंगा, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी मेरी झालर को पावर मिलेगी, तो वो अच्छी ही चलने वाली है, ठीक है। अब जितना सामान मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ वो सारा सामान हमारे पास अवेलेबल है, आप उसको बाय भी कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपनी झालर को चेक करना है कॉम्बो कंट्रोलर से। एक एक झालर आपकी चालू होनी चाहिए। बाकी सेकंड स्टेप में आपको करना क्या है, झालर लेनी है, उसकी रबड़ निकालनी है और इनको जो है पंद्रह पंद्रह में काट लेना है। एक लाइन में पंद्रह एलईडी, पंद्रह एलईडी वाली आपको पच्चीस झालर काटनी है, उसमें आपको डाटा वायर लगाना है। वो कैसे लगाना है वो मैं आपको दिखा देता हूं।
तो देखो भैया जी, यहाँ पर ये है मेरी झालर, ठीक है। और देखो झालर में मैंने जो है यहाँ पर डाटा का वायर भी लगा रखा है। और देखो पंद्रह एक लाइन में, यानी कि एक झालर में पंद्रह एलईडी छोड़ी है और नीचे से ऊपर गया है आपका डाटा का वायर, क्योंकि मैं इसको जेड कनेक्शन में बना रहा हूं। अब आपका जो wifi controller है ना, आप उसको जेड और एस दोनों में यूज कर सकते हो। अपने मोबाइल फोन से आप जेड और एस उसके अंदर सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अभी देखो ये जो है एक झालर में, देखो सभी झालर में पंद्रह पंद्रह एलईडीज हैं, पंद्रह एलईडी वाली झालर हैं ये, ठीक है। और डाटा का वायर भी गया हुआ है, तो मैं जेड में से बना रहा हूं। तो देखो डाटा का वायर यहां से जाके नेक्स्ट झालर के दूसरे हिस्से में, यानी कि फर्स्ट वाले पॉइंट में जुड़ रहा है। उसी के साथ जो ये वाली झालर है, इसका जो नीचे से डाटा आया है वो चौथी वाली के फर्स्ट पॉइंट में जुड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर ये होगा इसका बिगिनिंग वाला पॉइंट, बिगिनिंग वाला पार्ट, शुरुआती पार्ट। अब देखो झालर में ना तीन वायर होते हैं, एक होता है रेड, एक होता है व्हाइट, एक होता है ग्रीन। ग्रीन डाटा होता है, रेड और व्हाइट जो है इनसे हमें झालर को पावर देनी होती है। पावर के लिए देखो मैंने यहाँ पर ढाई एम एम का कॉपर वायर यूज किया है। सपोर्ट के लिए रस्सी यहाँ पर यूज की है, जिससे कि मेरी जो तोरण है ना उसे सपोर्ट मिल सके, ठीक है। चाहता तो मैं इस वायर के ऊपर ही बना सकता था, लेकिन भाई साहब नहीं, हम सपोर्ट अलग से डालते हैं। ये पॉजिटिव और नेगेटिव देने के लिए है पावर सप्लाई से। जो पावर सप्लाई से पावर आएगी पॉजिटिव नेगेटिव, वो हर एक झालर को हमने यहाँ पर दे दी है। देखो में रेड कलर का वायर है वो रेड से, और जो व्हाइट कलर का वायर है वो ब्लैक कलर के वायर से हमने जोड़ दिया है। अब ये दोनों वायर यहाँ पर पावर सप्लाई का काम करेंगे। तो चलिए आपको समझ में आ गया होगा, समझ में नहीं आया तो वीडियो को पीछे करो, वापस दोबारा से मेरी बात को सुनो, ठीक है गाइज। तो चलो अभी क्या करते हैं, इसकी टेस्टिंग करते हैं। तो फाइनली गाइज यहाँ पर हमारी लाइट जो है बनकर भैया रेडी हो चुकी है। हमने इसको पावर ऑन भी कर लिया है। एक पावर सप्लाई यहाँ पर लगी हुई है, दूसरी पावर सप्लाई पीछे की तरफ लगी हुई है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैंने अपना wifi controller लगा दिया है। अब ये जो पूरी झालर है मैंने जेड कनेक्शन में बनाई है। अब जेड कनेक्शन होता क्या है भैया, यहाँ पर एक वीडियो आ रही होगी, वो देख लेना तो आप समझ जाओगे, ठीक है। तो पूरी झालर जो है मेरी वाईफाई से बनी हुई है, यानी कि इसके ऊपर आप पहले तो कोई भी नाम डाल सकते हो। सेकेंडली ये जो है आप इसको एस और जेड दोनों में चला सकते हो, यानी कि ये जो कंट्रोलर है ना एक, ये एस टाइप में और जेड टाइप में दोनों में आराम से चल सकता है। वो कैसे कैसे चलाना है आपको, किस तरीके से इसको ऐप, इसका ऐप जो है वो कंट्रोल करेंगे आप, वो सब मैं आपको फटाफट से समझा देता हूँ। तो बाकी गाइस देखो अभी मुझे करना क्या है, ये रहा मेरा भैया मोबाइल फ़ोन, ठीक है। अब मेरे को करना क्या है, सबसे पहले तो अपना इंटरनेट बंद करना है, ठीक है। देखो मेरा इंटरनेट जो है ना वो बंद है बिल्कुल, ठीक है। देखो अभी चालू करके दिखा दो, ये देखो बंद है बिल्कुल, ठीक है। फिर करना क्या है मेरे को, एक्चुअली मैं अपने वाईफाई के ऊपर चले जाना है, ठीक है। ये देखो मैं अपने वाईफाई के ऊपर आ गया हूँ। यहाँ से करना है भैया वाईफाई को ऑन। अब यहाँ पे जो है मेरे को एक नेटवर्क दिखाएगा जो कि है पिक्सल वाईफाई, ठीक है। पासवर्ड आपको डालना है one two three four five six seven eight. Connect पे क्लिक करना है।
और ये थोड़ा टाइम लेगा, कुछ सेकंड्स का टाइम लेगा। तो देखो जब ये कनेक्ट हो जाएगा ना आपके कंट्रोलर, तो यहाँ पे राइट का निशान जो है ना वो आ जाएगा, ठीक है। अब मुझे चले जाना है भैया अपने एप्लीकेशन पे। अब एप्लीकेशन जो है जब आप इसको बाय करेंगे ना, हमसे खरीद लेंगे, तब हम आपको इसको दे देंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको कनेक्ट पे क्लिक करना है। तो कनेक्ट के ऊपर क्लिक करते ही ना यहाँ पे देखो ये ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा, दोनों तरफ, एक तरफ डिस्कनेक्ट एक तरफ कनेक्ट, दोनों ग्रीन हो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे दिखा रहा है कनेक्शन टाइप जेड, वो सही है। अगर आपके एस हैं तो यहाँ पे क्लिक कर देना, ये देखो कनेक्शन टाइप एस हो जाएगा, ठीक है। टॉप लेफ्ट में मैंने अपना कंट्रोल लगा रखा है, अगर आपने राइट में लगा रखा है तो भैया इसको कर देना, टॉप राइट हो जाएगा, ठीक है। स्पीड जो है, जो टेक्स्ट इसके ऊपर आने वाला है उसकी जो स्पीड है, अगर आपको हाई करनी है तो आप यहाँ से कर दो, हाई हो जाएगी, बाकी मैं लो पे रखूँगा, ठीक है। टेक्स्ट नॉर्मल बोल्ड, अगर आपको बोल्ड करना है तो बोल्ड हो जाएगा। बाकी यहाँ पे जो है टेक्स्ट का ये साइज है, ठीक है। तो चलो अभी मैं एक टेक्स्ट आपको डाल के दिखा देता हूँ। यहाँ पे कोई भी एक टेक्स्ट आप हम डाल देंगे इसके ऊपर, जैसे कि मैं अपना ही टेक्स्ट डाल लेता हूँ, welcome W E L, welcome creative GS मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ। अब मैं इसका साइज जो है ना वो चौदह कर देता हूँ, ठीक है। फोर्टीन मैंने साइज इसका कर दिया है, राइट कर देता हूँ। अब टेक्स्ट भेजने के लिए सेंड टेक्स्ट पर मैं क्लिक करता हूँ एक बारी, बस एक बार आपको क्लिक करना है, यहाँ पे लिखा आएगा टेक्स्ट जो है आपका ट्रांसफर हो गया है सक्सेसफुली, ठीक है। अब देखते हैं कि हमारा टेक्स्ट कैसा आता है। अब देखो आपके सामने मैंने सारा कुछ किया है भैया, कुछ लोग बोलते हैं होता नहीं है भाई, भैया थोड़ा सीखो तभी तो होगा। अब देखो टेक्स्ट जो है दूरी से आ रहा है, तो देखो टेक्स्ट आपके सामने है जो मैंने लिखा था। अब ये जो टेक्स्ट है अभी मैंने बोल्ड नहीं किया है, नॉर्मल है, जैसा मैंने लिखा वैसा यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। देखो welcome भी आ गया है, Creative GS भी आ गया है। बाकी जब ये नेक्स्ट टाइम टेक्स्ट चलेगा ना तो अलग कलर में चलेगा, ठीक है। कलर हर बारी टेक्स्ट का चेंज हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। जब जब आप इस पे जो है, जैसे मान लीजिए अब पांच डिजाइन चलेंगे, पांच डिजाइन चलने के बाद जब दोबारा टेक्स्ट जो है आपका रिपीट होगा ना, तो उसके बाद क्या होगा, बेसिकली वो डिफरेंट कलर में रिपीट होगा, यानी कि कलर जो है टेक्स्ट का वो बदल जाएगा, बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो अभी देख लीजिए आप डिजाइन यहाँ पे आने लगे हैं। अब क्या पांच डिजाइन चलेंगे और ये जो फिर जो टेक्स्ट हमने डाला है वो वापस से रिपीट हो जाएगा। आप इसमें अपना मोबाइल नंबर कुछ भी डाल सकते हो, हिंदी, इंग्लिश, गुजराती, मराठी, किसी भी भाषा में आप इसको यूज कर सकते हो, ठीक है। तो चलो फटाफट से आप इसके डिजाइन्स को एंजॉय करो अभी। और हाँ, अगर आप अभी तक भी नहीं समझे हो भैया इसका वाईफाई से कैसे कनेक्ट करते हैं, कैसे इसके ऊपर नाम चलाते हैं, कैसे टेक्स्ट लिखते हैं, वो नहीं समझे हो ना, तो इस वीडियो को जरा पीछे लेके जाओ और वापस से देखो भाई किस तरीके से ये सब काम करते हैं। जब तक सीखोगे नहीं उससे पहले आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला, ना आप खुद कर पाओगे, ठीक है। जब आप इसको हमसे खरीद लोगे तो आप और अच्छे से कर पाओगे, क्योंकि जब चीज़ आपके सामने रहती है ना और आप ऐसी कोई चीज़ बनाते हो तो वो जो है ज़्यादा समझ में आती है। अब रही बात इस तोरण की, तो ये तोरण जो है हमारे कस्टमर को जा रही है। तो भैया सबसे पहले thank you very much उनको, उन्होंने इस तोरण को बनवाया, हमें एक वीडियो बनाने का मौका भी मिल गया आप सभी लोगों के लिए, ठीक है।
उन्होंने ऐसा ही बोला था कि उन्हें wifi controller के साथ में तोरण चाहिए, ठीक है। तो हमने उनको तोरण जो है wifi controller के साथ में बना करके दे दिया है। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि आपको भी wifi controller के साथ में तोरण बनी बनाई चाहिए तो मेरा व्हाट्सएप नंबर यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, उस व्हाट्सएप नंबर के ऊपर आप हमें मैसेज कर सकते हो और बनी बनाई तोरण कितने की है वो सब पूछ सकते हो। अगर आपके बजट में वो फिट हो जाती है तो भैया आप उसको बाय भी कर सकते हो। कि कुछ लोग बोलते हैं कि भैया आप जो है ना थोड़ा महंगा रेट रखते हो, तो भैया क्वालिटी के पैसे लेते हैं, बेवजह किसी चीज़ के आपसे पैसे नहीं लिए जाते। आप हमारी बनी हुई तोरण और मार्केट में बनी हुई तोरण उससे आराम से कंपेयर कर सकते हो, ठीक है। ऐसा कुछ भी नहीं है, जितनी भी चीज़ें हम यूज करते हैं वो ए वन क्वालिटी की होती हैं। बाकी टिकाऊ चीज़ें यूज़ करते हैं जो लंबे टाइम तक आपकी चलती हैं। अभी देखो डिज़ाइन जो है पांच मेरे पूरे हो चुके हैं। अभी जो टेक्स्ट मैंने डाला था ना welcome creative GS, वो दोबारा से यहाँ पे रिपीट होने वाला है, ठीक है। अब देखो टेक्स्ट आ रहा है और थोड़ा टाइम लगता है टेक्स्ट आने में, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है कि एकदम से प्रकट होगा, थोड़ा टाइम। पिछली बार जो था डिफरेंट यानी कि ग्रीन कलर में था और इस बार जो है हमारा टेक्स्ट ब्लू कलर में है। और जब नेक्स्ट पांच डिजाइन के बाद ये चलेगा तो इसका कलर जो है वो वापस से चेंज हो जाएगा, ठीक है सर जी। तो अभी देखो सारा टेक्स्ट जो है ना आपके सामने ग्रीन कलर में चला है और अगली सॉरी ग्रीन नहीं ब्लू कलर में चल रहा है, पिछली बार ग्रीन में चला था। और देखो अभी नए पांच डिजाइन इसके सामने यानी कि इसके साथ में अब चलने वाले हैं। जब ये पांच डिजाइन पूरे खत्म हो जाएंगे तो वापस से टेक्स्ट हमारा चलेगा, वो भी अलग कलर में, ठीक है। जो भी लिखोगे वो अलग कलर में चलेगा। अब मैं फिर बता देता हूँ, हिंदी, इंग्लिश, गुजराती, मराठी किसी भी भाषा में आप इसके ऊपर लिख सकते हो। बाकी देखो अभी ये पांच डिजाइन पूरे होंगे फिर वापस से टेक्स्ट चल जाएगा। तो चलो आप जो है इसके डिजाइनिंग वगैरह थोड़े बहुत देख लो। बाकी अगर आपको ये ऑर्डर करना रहे तो व्हाट्सएप नंबर तो मैंने आपको दे ही दिया है। तो बाकी के अभी देखो मैंने ना टेक्स्ट डाला है गौरव लाइट हाउस, वो भी पूरा हिंदी में। अब देखो टेक्स्ट जो है हिंदी में इसके ऊपर चलने वाला है, ठीक है। मैंने करके दिखा दिया आपको। कुछ लोग होते हैं ना उनको डाउट रहता है भैया हिंदी में चलेगा नहीं चलेगा, तो देखो मैंने ना कर दिया है। अब देखो ये जो है अभी स्काई ब्लू कलर में आ रहा है, ठीक है। पिछली बार देखो टेक्स्ट हर बार ना बदलता रहेगा, मैं फिर बता रहा हूँ कलर चेंज होते रहेंगे। गौरव लाइट हाउस जो कि मैंने अभी डाला है वो सब आपके सामने चल रहा है। और देखो आप इसके अंदर में मोबाइल नंबर भी डाल सकते हो, मैंने मोबाइल नंबर डाल दिया seven six six eight three nine eight zero eight one. तो भैया ऐसे में कौन आपसे अट्रैक्ट नहीं होगा। तो इससे जो है ना आपकी भैया लाइट की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि लोगों को भैया सीधा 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 पता लग जाए कि हाँ भैया आपका लाइट का काम है, और अगर किसी को लाइट वगैरह बुक करवानी हो तो इस नंबर पे जो है कॉल करनी है या फिर व्हाट्सअप कर देना है। ठीक है भैया जी।